दोस्तों RRB NTPC की पहली शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे वो मैं आपको टेलीग्राम पर फ्री में शेयर कर चुका हूं। यहां पर आज के इस वीडियो में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, RRB NTPC में जो दूसरी शिफ्ट में क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसको मैं उसको भी टेलीग्राम पर शेयर करूंगा और सारे PDF आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं जिसका नाम है Target Study IQ। दोस्तों आपको हमारी PDF थोड़ा सा लेट ज़रूर मिलेगी, लेकिन आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से इसको बनाया गया है सो that आपको पढ़ने में बड़ी आसानी हो। तो यहाँ पर देखो कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला एक क्वेश्चन पूछा गया है MICR से रिलेटेड। अब इसमें एग्जैक्टली ये नहीं पता है कि उसके बारे में क्या पूछा गया है, लेकिन इस टाइप का जो क्वेश्चन आता है उसमें सिर्फ यही पूछा जाता है कि आपसे पूछेगा MICR में C का फुल फॉर्म क्या है या फिर आपसे पूछेगा I का फुल फॉर्म क्या है। तो यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा MICR का फुल फॉर्म है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर, ठीक है। फादर ऑफ एटॉमिक थ्योरी जो है John Dalton. Jammu and Kashmir को ये वाला क्वेश्चन पहली शिफ्ट का है लेकिन इसको इसमें इंक्लूड कर दिया है। जम्मू एंड कश्मीर को लेह से जोड़ने वाला जो दर्रा है वो कौन सा है, तो उसका नाम है जोजिला पास, जोजिला दर्रा। फिर है जलियांवाला बाग जो है ये कौन से वर्ष हुआ था, तो 19 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग जो है ये हुआ था। और उस समय के जो जनरल थे उसका पर भी क्वेश्चन पूछा गया था, जनरल डायर। फिर एक विद्रोह हुआ था केरल में, मोपला विद्रोह, तो इसको मोपला रेबेलियन के नाम से जाना जाता है। कब हुआ था, तो केरला में 1921 में हुआ था, ये पूछा गया था। फिर है जो कॉस्मोलॉजी है ये किस चीज़ के अध्ययन को कहते हैं, तो स्टडी ऑफ आउटर स्पेस को कॉस्मोलॉजी कहते हैं। Paytm के फाउंडर कौन है, तो विजय शेखर शर्मा Paytm के फाउंडर हैं। नाभिक की खोज किसने करी थी, तो रदरफोर्ड ने नाभिक की खोज करी थी, इसका अध्ययन भी किया था। डीटीओ के बारे में एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो एग्जैक्टली इसका क्वेश्चन नहीं पता है, लेकिन डीटीओ जो है, D2O जो है, इसका हैवी वाटर इसको बोलते हैं ड्यूटीरियम ऑक्साइड, जिसको डीटीओ के फुल फॉर्म इसका है, और इसको न्यूक्लियर रिएक्टर में मंदक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो किसके लिए, मंदक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर, अब आप समझिए कि इतने आसान आसान दोस्तों क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक भी क्वेश्चन हमारी करेंट अफेयर्स की PDF से बाहर नहीं है। इवन आप स्टैटिक जीके वाला पार्ट भी हमारी PDF से ही आपको मिल गया होगा। तो यूनाइटेड नेशन का जो हेडक्वार्टर है ये न्यूयॉर्क में स्थित है, ये पूछा गया था। अर्थशास्त्र में जो नोबेल पाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं, तो अमर्त्य सेन बने हैं, जिनको अर्थशास्त्र में नोबेल प्राइज दिया गया था।
इसके बाद में है मध्य प्रदेश के गवर्नर का क्या नाम है जिनका हाल ही में निधन हुआ है? तो आंसर हो जाएगा लालजी टंडन जो है ये मध्य प्रदेश के पूर्व गवर्नर है जिनका निधन हो गया था। फिर ये जो एक ऑर्गेनाइजेशन है Bhabha atomic research centre BARC, BARC B A R C, इसका जो हेडक्वार्टर है कहाँ पर स्थित है? तो इसका हेडक्वार्टर ट्रॉम्बे महाराष्ट्र में स्थित है। इसके फाउंडर का नाम आपको बता देता हूँ, होमी भाभा। इसके इस समय जो डायरेक्टर जनरल हैं वो है डॉक्टर अजीत कुमार मोहंती और बार्क की स्थापना 3 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को करी गई थी। क्वेश्चन बनेगा कि उस व्यक्ति का नाम बताइए जिन्होंने पहली बार भारत की राष्ट्रीय आय की गणना करी थी। तो इसका आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी, जिन्होंने भारतीय राष्ट्रीय आय की गणना करी थी। साइलेंट वैली नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? केरला में स्थित है, आपसे पूछा गया है। इसके बाद में नोकिया का सीईओ कौन है? तो नोकिया के जो सीईओ हैं उनका नाम है पेक्का लुंडमार्क। तो ये नोकिया के इस समय सीईओ हैं। भारतीय संविधान के किस संशोधन में फंडामेंटल ड्यूटीज को जोड़ा गया है? तो बयालीसवां संशोधन जो है उसमें इसको जोड़ा गया है। विटामिन डी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो रिकेट्स जो है विटामिन डी की कमी से हो जाता है। गुजरात के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? विजय रूपानी गुजरात के मुख्यमंत्री का नाम है। दोस्तों आपसे बताना चाहूँगा इस पूरे PDF को अगर आप डाउनलोड कर लोगे, टेलीग्राम कैसे ज्वाइन करना है, टेलीग्राम पे आपको सर्च करना है target study IQ, target study IQ, वहाँ पर आपको ये पूरा PDF जो है मिल जाएगा। फिर है कि स्वराज पार्टी के स्थापक कौन है? तो चित्तरंजन दास और जवाहरलाल नेहरू ने मिलकर स्वराज पार्टी की स्टैब्लिशमेंट करी थी। ग्वालियर जो है ये कौन सी नदी के किनारे स्थित है? चंबल नदी के किनारे स्थित है, पूछा गया था। पहला एटॉमिक पावर प्लांट कौन सा है भारत का? तो तारापुर एटॉमिक पावर प्लांट जो है ये पहला एटॉमिक पावर प्लांट है। फर्स्ट सैटेलाइट कौन सा है जिसको इसरो ने लॉन्च किया था? आ, तो आंसर हो जाएगा आर्यभट्ट स्पेसक्राफ्ट जिसको इसरो ने लॉन्च किया था। जापान की करेंसी का क्या नाम है? तो जापान की करेंसी है येन, ये आपसे एग्जाम में पूछा गया था। फादर ऑफ टैक्सोनॉमी किसे कहा जाता है? तो कार्ल लिनस को फादर ऑफ टैक्सोनॉमी के रूप में जाना जाता है। ग्रे रेवोल्यूशन जो है, जो ग्रे रेवोल्यूशन जो है किस चीज से संबंधित है? तो ये उर्वरक यानी कि फर्टिलाइजर से संबंधित है ग्रे रेवोल्यूशन। सूर्य की विकसित विजिबल लेयर कौन सी होती है? जो सूर्य का जो हमें भाग दिखता है उस लेयर को क्या बोला जाता है? तो उसको फोटोस्फीयर बोला जाता है। आप इसमें देखोगे सूर्य का जो विजिबल पार्ट होता है उसको फोटोस्फीयर के रूप में जाना जाता है। इसका यहाँ पर आप फोटो भी देख सकते हैं, अंदर वाले पार्ट को कोर के नाम से जाना जाता है।
फिर है कि भरतपुर बर्ड सेंचुरी कहाँ पर स्थित है? ये राजस्थान में स्थित है, आपसे पूछा गया है। मस्तिष्क की सबसे बाहरी लेयर कौन सी होती है? तो आप ये मस्तिष्क अगर देखेंगे तो इसकी अलग अलग लेयर्स यहाँ पर शो कर रखी होती है। इसमें जो सबसे ऊपरी पार्ट होता है उसको फोरे ब्रेन के नाम से जाना जाता है, ये वाला पार्ट होता है। फिर उसके बाद में है who is the governor of Madhya Pradesh. तो मध्य प्रदेश की इस समय गवर्नर बन गई है आनंदीबेन पटेल। इससे पहले लालजी टंडन थे जिनका निधन हो गया था। Largest island in the world, दुनिया का सबसे बड़ा आइलैंड कौन सा है? तो विक्टोरिया आइलैंड दुनिया का सबसे बड़ा आइलैंड है। महाबलेश्वर हिल स्टेशन कहाँ पर स्थित है? तो ये महाराष्ट्र राज्य में स्थित है Mahabaleshwar hill station. Filmfare award 2020 में बेस्ट फिल्म किसे घोषित किया गया है? तो गली बॉय को बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है फिल्म फेयर अवार्ड 2020 में। फिर क्वेश्चन बनेगा कि ग्रैमी अवार्ड जो है वो किस क्षेत्र से संबंधित है? तो म्यूजिक से संबंधित है ग्रैमी अवार्ड, जो कि आपसे एग्जाम में पूछा गया था। बांधवगढ़ नेशनल पार्क, आज ही हम लोगों ने अपने डेली करंट अफेयर्स में क्वेश्चन किया था। बांधवगढ़ नेशनल पार्क जो है ये मध्य प्रदेश में स्थित है। फिर है मरडेका कप। मरडेका कप जो है किस खेल से संबंधित है? तो ये फुटबॉल से संबंधित है मरडेका कप। लक्षद्वीप की राजधानी क्या है? तो कावारत्ती लक्षद्वीप की राजधानी है, आपसे पूछा जा सकता है। मूर्ति देवी पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? तो मूर्ति देवी पुरस्कार जो है साहित्य से संबंधित है, एग्जाम में पूछा गया था। फोर्टी नाइन्थ पैरेलल लाइन जो है किन दो देशों के बीच में है? तो यूएसए और कनाडा के बीच में है फोर्टी नाइन्थ पैरेलल लाइन। इसके बाद में देखो दोस्तों, जो पहली शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया था, यूआरएल का फुल फॉर्म क्या है? तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। ब्रेन ऑफ कंप्यूटर किसे कहा जाता है? सीपीयू को कहा जाता है। ज्ञानपीठ अवार्ड 2019 किसे प्रदान किया गया है? तो अक्किथम अच्युतम नंबूदरी को दिया गया है। फिर क्वेश्चन है, लोकसभा मेंबर्स की संख्या इस समय कितनी है? तो 545 लोकसभा मेंबर्स की संख्या है। यंगेस्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन है? तो नीलम संजीवा रेड्डी जो है यंगेस्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है। कुडनकुलम पावर प्लांट कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। सबरीमाला का मंदिर कहाँ पर स्थित है? केरला में स्थित है। वायरस से होने वाली बीमारियां पूछी हैं, इस पूरी लिस्ट को आप लोग देख लेना। कौन कौन से राज्य सेवन सिस्टर्स राज्यों में आत, आते आते हैं? तो उसकी लिस्ट अगर आप देखोगे तो अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, ये सभी उसी में आते हैं। गोबी डेजर्ट जो है कहाँ पर है? ये चाइना और मंगोलिया देश के बीच में है गोबी डेजर्ट। इसके बाद में है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पाँच जून को मनाया जाता है और इसकी इस वर्ष की थीम है टाइम फॉर नेचर, ये एग्जाम में पूछा गया है। Highest peak of the Andaman Nicobar कौन सी है? तो इसको सैडल पीक के नाम से जानते हैं, एग्जाम में पूछा गया था। फिर रैमसर साइट्स को लेकर क्वेश्चन है, इस समय भारत में कुल कितनी रैमसर साइट्स हैं? तो बयालीस रैमसर साइट्स हैं, ये एग्जाम में पूछा गया था। फिर है राज तरंगिनी के लेखक कौन है? तो कल्हन जो है ये राज तरंगिनी के लेखक हैं, एग्जाम में पूछा गया था। फिर है कि स्टैचू ऑफ यूनिटी की हाइट एक सौ बयासी मीटर है। गवर्नर ऑफ बिहार कौन सा है? तो फागू चौहान इस समय गवर्नर है बिहार के। लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे कौन सा है? तो नेशनल हाईवे 44 लॉन्गेस्ट हाईवे है, एग्जाम में पूछा गया था। सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत पाँच नवंबर उन्नीस सौ पंद्रह सौ छप्पन को लड़ा गया था हेमू और अकबर के बीच में, एग्जाम में पूछा गया है। जो पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन है वो कौन से कौन से स्टेशन के बीच में चलाई गई है? तो इसको वाराणसी और न्यू दिल्ली के बीच में चलाया गया था। जो चिकन पॉक्स है ये कौन से वायरस की वजह से होता है? तो ये होता है वेरीसेला जोस्टर वायरस की वजह से। फिर एक क्वेश्चन पूछा गया था, खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो, जो है ये कब से कब तक आयोजित किया गया था? तो इसको असम के गुवाहाटी में 10 जनवरी से 22 जनवरी के बीच में आयोजित किया गया था। सबसे बड़ी कोस्टा लाइन कहाँ पर है? तो ये गुजरात राज्य की है। बैंक ऑफ बड़ौदा में कौन सी बैंक को मर्ज किया गया था? तो देना बैंक और विजया बैंक को बैंक ऑफ बड़ौदा में मर्ज कर दिया गया था। फिर उसके बाद में है डीआरडीओ के हेड का नाम क्या है? तो डीआरडीओ के चीफ का नाम है जी सतीश रेड्डी। पहला जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है वो कौन सा है? तो रसिया का स्पुतनिक पहला वैक्सीन है। अर्थ डे कब मनाया गया है? तो 22 अप्रैल को अर्थ डे मनाया जाता है। इंटरनेशनल वीमेंस डे 8 मार्च को मनाया जाता है, ये भी एग्जाम में पूछा गया है। इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट एम्पियर होता है, एग्जाम में पूछा गया है। राज तरंगिनी के लेखक कौन है? कल्हन, एग्जाम में पूछा गया है। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस मैंने आपको करवाए हैं इसका पूरा जो PDF है कंप्लीट ये आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दिया है। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, या फिर आप टेलीग्राम पर Target Study IQ नाम से सर्च करेंगे तो आपको वहाँ पर मेरा चैनल मिलेगा, वहीं पर आपको PDF फ्री में मिल जाएगा।